Application of standard electrode potential E naught cell, ठीक है ना। चलिए भाई, पहली जो एप्लीकेशन है वो आती है कि देख भाई, अगर मैंने तो ये बताया, ध्यान रखना, सबसे पहले एप्लीकेशन क्या है, कंस्ट्रक्शन ऑफ the cell. अगर कभी भी तुझे चेक करना है कि ये सेल जो है, कोई भी पेपर में सेल दिख जाए और वो पूछने लगे कि भैया क्या ये सेल बन सकता है, क्या ये कंस्ट्रक्ट हो सकता है, तो उसके लिए सिर्फ ध्यान रखिए, आपने वैल्यू ऑफ ई नॉट निकालनी है, ई नॉट ऑफ सेल निकालनी है, और वो वैल्यू क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। अगर वो पॉजिटिव आती है तो वो सेल क्या हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसी को अगर मैं एग्जाम्पल थ्रू बताना चाहूं तो मैं कहूंगा सिंपल देख, तू एक बात देख, मैंने तो सिंपल एक सेल बना के दिया, अरे जेड एन सॉलिड था, जेड एन टू पॉजिटिव था, गिविंग के सी you to positive है, गिविंग के सी you solid है, ठीक है ना, ठीक है, यही मैंने तुझे सेल बना के दे दिया। और मैं कुछ तुझे गिवन डाटा दे रहा हूं, वो पूछेगा तुझे कि ये गिवन तेरे पास डाटा होगा, तुझे बताना पड़ेगा क्या, क्या ये सेल बन सकता है या नहीं बन सकता है, ठीक है ना, ठीक है ना। मतलब अभी मैंने तुम्हें बताया था कि ये इलेक्ट्रोकेमिकल में से कहूं तो ये इलेक्ट्रोकेमिकल जो सेल है ना तुम्हारे पास, या फुल सेल है जो भी है, उसकी क्या है, ये सेल रिप्रेजेंटेशन है। अभी अभी इससे अगला जो स्टेप सिखाने वाला हूं वो सेल रिप्रेजेंटेशन ही सिखाने वाला हूं, लेकिन अगर कैलकुलेट ई नॉट सेल के थ्रू कैसे बताना है कंस्ट्रक्शन ऑफ सेल, वो बता रहा हूं। देख भाई, मैं तुझे डाटा दिया, मैं तुझे डाटा क्या दिया, सिंपल मैंने फिर तुझे वही डाटा दे दिया। जेड एन टू पॉजिटिव था, जेड एन सॉलिड था, माइनस के zero point six seven six volt दे दिया। सिंपल कॉपर टू पॉजिटिव था, सिंपल कॉपर सॉलिड दे दिया। फर्दर में तुझे डाटा वही दे दिया, प्लस के जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट। और जब तू इसको अभी कैलकुलेट कर रहा था तेरे पास ई नॉट सेल की वैल्यू क्या आ रही थी रे, पॉजिटिव आ रही थी, और अगर आ रही थी तो इसका मतलब ये सेल क्या है, ये जो सेल है ये क्या है, कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट होगा, ठीक है ना। ऐसे कितने भी सवाल आ जाएं क्या बता दोगे? चलिए दोस्तों, अगर ये बात समझ में आती है, इससे बेहतरीन पॉइंट और क्या बनता है इस, इस केस में, इससे बेहतरीन पॉइंट और क्या बनता है, सबसे जो इंपॉर्टेंट इसकी एप्लीकेशन है वो है to predict the, to predict the oxidising and reducing trend, to predict the oxidising and reducing trend. मतलब कि देख भाई, बहुत देर से अभी मैं पिछले दो लेक्चर से हम ऑक्सीडेशन और रिडक्शन पढ़ रहे थे, और मैं बार बार इंट्रोड्यूस कर रहा था ई नॉट सेल को, उसी के सारे कारनामे हैं, और पेपर में एक ना एक सवाल जरूर ऐसा मिलेगा रे जो ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग ट्रेंड को डिफाइन करेगा, और इसकी ट्रिक भी बताऊंगा पेपर में कैसे सवाल लगा के आना है। देख भाई, अगर मैं कहूं, मान के चल, मैं कहता हूं, मैंने एक सवाल दिया तुझे, सवाल दिया, मान के चल तेरे पास कॉपर टू पॉजिटिव था, ये क्वेश्चन दिया, कॉपर टू पॉजिटिव से कॉपर सॉलिड है, जिसका जो डाटा है वो प्लस के 0.34 वोल्ट था, और मैंने तुझे कोई भी एक, एक रैंडम डाटा दिया, Mg प्लस टू से Mg solid है, जिसका जो डाटा है वो 0.78 वोल्ट है। मैं ऐसे रैंडम डाटा उठा रहा हूं, मैं कोई ऐसा एक्सपेरिमेंटल डाटा नहीं उठा रहा हूं, मैं रैंडम डाटा उठा रहा हूं, ठीक है। मैंने ऐसे सिंपल तुझे दिया Al गिविंग के Al3 positive है, जिसकी वैल्यू जो है वो 1.6 वोल्ट है। और अब मैं तुझसे पूछने लगूं कि which will be, which will be on the basis of the given data, which will be the better oxidizing agent and reducing agent, या मैं पूछने लगूं किसकी ऑक्सीडाइजिंग POWER ज्यादा होगी या किसकी रिड्यूसिंग POWER ज्यादा होगी। पहले एक बार आप ट्राई करेंगे, फिर मैं बताता हूं आपको। सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल ई नॉट का कॉन्सेप्ट लगाना और बड़ी इजीली आप बता सकते हैं कि कौन बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलूं या ऑक्सीडाइजिंग POWER बोलूं, रिड्यूसिंग एजेंट या रिड्यूसिंग POWER बोलूं। चलिए दोस्तों, इतना टाइम हमारे पास है नहीं तो मैं करता हूं सवाल को देखना। देखो भाई, अगर मैं रिड्यूसिंग POWER को डिफाइन करता हूं ना, reducing power, reducing power define करूं या मैं एजेंट बोलूं। देख भाई, मैं कहूंगा रिड्यूसिंग POWER का मतलब है किसी को रिड्यूस करने की क्षमता, और रिड्यूसिंग एजेंट की बात कहूं तो एजेंट का मतलब कोई भी काम करने वाला। तो रिड्यूसिंग एजेंट कौन है? किसी को रिड्यूस करने वाला, ठीक है। अब कोई किसी को रिड्यूस कब करेगा, मतलब मैं तुम्हें रिड्यूस अगर करना चाहूं तो मैं कब करूंगा? जब मैं खुद ऑक्सीडाइज होऊंगा। बात समझ में आ रही है? और अगर मैं खुद ऑक्सीडाइज होऊंगा तो मुझे खुद ऑक्सीडाइज करने के लिए क्या चाहिए, मुझे मेरा ज्यादा क्या होना चाहिए, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होना चाहिए। तो अगर कोई भी बे-, बेटर रिड्यूसिंग POWER होगी किसी की, या कोई बेटर रिड्यूसिंग एजेंट होगा, तो वो कौन होगा? जिसका खुद का ऑक्सीडेशन की औकात ज्यादा होगी, मोर ऑक्सीडाइज्ड होगा, या मैं कहूं सेल्फ ऑक्सीडाइज्ड होगा, सेल्फ ऑक्सीडाइज होगा। और सेल्फ ऑक्सीडाइज कब होगा? जब ई नॉट ओपी क्या होगा, मोर होगा। बोलो भाई, बात समझ में आई या नहीं आई? ठीक है। सिमिलरली अगर मैं इ-, इधर देखिए, इधर देखिए, अगर मैं कहूं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या मैं कहूं POWER, तो भैया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब मैं किसी को ऑक्सीडाइज कर रहा हूं, और मैं किसी को ऑक्सीडाइज कब करवा रहा हूं? जब मैं खुद रिड्यूस हो रहा हूं। और मैं खुद रिड्यूस कब होऊँगा? जब मेरा रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा। इसका मतलब मैं कैसी स्पीसीज हूं? मैं सेल्फ रिड्यूस हूं।
और मेरा मैक्सिमम क्या होगा? Reduction potential, E naught RP, standard reduction potential मेरा क्या होगा रे? मैक्सिमम होगा। बात समझ में आ रही है भाई? अगर मैं अब इस सवाल पे आ जाइए, सवाल पे आ जाइए। सबसे पहले अगर कभी भी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में डील करना है ना, सारी टर्म्स को एक टर्म में कन्वर्ट कर लो। कैसे करना है देखना रे, ट्रिक सीखते चलना। देख भाई, टू पॉजिटिव से सी यू जीरो, इसका मतलब ई नॉट रिडक्शन गिवन है, ये E naught given, E naught, E naught RP given है। एम जी टू पॉजिटिव से एम जी, इसका मतलब ये भी क्या है, ई नॉट आरपी गिवन है। ठीक है भाई, सुनना। और ये क्या है मेरे पास, जीरो से थ्री पॉजिटिव, मतलब कि ये ई नॉट ओपी गिवन था, लेकिन मैं तो यार ई नॉट आरपी के साथ डील करना चाहता हूं, तो ये क्या है, ये तो है मेरे पास ई नॉट ओपी, और ये अगर मैं इसको माइनस वन पॉइंट सिक्स वोल्ट लिख देता हूं तो ये क्या बन गया मेरे पास इसका ई नॉट आरपी। उस टाइम पे मेरी रिएक्शन क्या होगी रे, रिप्रेजेंटेशन क्या हो जाएगी, एल थ्री पॉजिटिव से एल सॉलिड। सारा कुछ तुम्हारे सामने है। क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि अगर किसी को बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या ऑक्सीडाइजिंग POWER चाहिए तो उसका reduction potential E naught RP की वैल्यू क्या होगी, सबसे ज्यादा होगी। इसका मतलब इन तीनों में से ई नॉट आरपी की वैल्यू किसकी ज्यादा है रे, इसकी ज्यादा है। बात समझ में आती है? उसके बाद अगर मैं कहूं ई नॉट ओपी मोर चाहिए, इसका मतलब वो क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट या रिड्यूसिंग POWER अच्छी होगी। तो ई नॉट ओपी किसका ज्यादा है, तो ओपी के साथ डील कर लो। यहां पे क्या हो जाएगा, ये ई नॉट ओपी इसका माइनस के जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट है, इसका माइनस के जीरो पॉइंट सेवन एट वोल्ट है, और इसका तो गिवन ही था। तो ये बेहतर कौन है रे, ये बेहतर कौन होगा, रिड्यूसिंग एजेंट। और ये बेहतर कौन होगा, और ये बेहतर कौन होगा रे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। एमजी जो है ये कौन होगा, बेहतर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और ये कौन होगा बेहतर, रिड्यूसिंग एजेंट। लेकिन इसमें सबसे बड़ी दिक्कत ये पड़ती है कि बच्चों को यही समझ में नहीं आता अभी तक कि एनोड में जो रिएक्शन चलती है वो कहां से कहां चलती है। बात समझ में आ रही है ना? समझना, केस को समझो थोड़ा, केस को समझो रे, केस को समझो। देख मैंने कहा कि किसी को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनना है तो ये बात तो साफ है कि उसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा, ठीक है भाई। और अगर उसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा तो वो खुद क्या होगा, रिड्यूस होगा। और अगर वो खुद रिड्यूस होगा तो अब सीधी सी बात है, मैंने क्या बोला, अगर किसी का रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है तो खुद रिड्यूस होगा, और अगर उसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा, सीधी सी बात है वो जाएगा कहां पे, कैथोड पे जाएगा। और कैथोड पे जो रिएक्शन चलती है वो कहां चलती है, जैसे मैंने, मैं भी एक एग्जांपल ले रहा हूं, मैंने जैसे बताया था अभी सी टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन खाएगा और कॉपर सॉलिड में जाएगा, ठीक है भाई। ये ध्यान रखना कि अगर कोई मैक्सिमम रिडक्शन पोटेंशियल वाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या ऑक्सीडाइजिंग POWER रखेगा तो वो रिएक्शन कहां चलती है, इलेक्ट्रोलाइट के बेसिस पे चलती है। इसी स्पीसीज को मैंने क्या डिफाइन किया था, इलेक्ट्रोलाइट डिफाइन किया था लास्ट लेक्चर में, और इसको मैंने क्या बताया था, इलेक्ट्रोड डिफाइन किया था।
ठीक है ना। तो इसका मतलब मैंने क्या बोला, मैक्सिमम आरपी किसका था, इसका मतलब Mg2 positive जो होगा वो कौन होगा, बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। और सेम कहानी ई नॉट ओपी ज्यादा, मतलब कि एनोड पर रिएक्शन, और अगर एनोड पर इसके केस में रिएक्शन चलेगी तो एल जो होगा ना वो बेटर कौन होगा रे, रिड्यूसिंग एजेंट होगा या रिड्यूसिंग POWER उसकी ज्यादा होगी। और जो रिएक्शन जा रही होगी वो एल सॉलिड से Al three positive three electron निकाल के जा रही है। बोलो भाई ये एप्लीकेशन समझ में आई या नहीं आई? बोलो भाई। सिर्फ मैंने दो ही बातें बताई, सेल कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं और दूसरी बात ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग ट्रेंड। एक ना एक सवाल जरूर मिल जाएगा पेपर में। बोलो भाई, सिंपल ये ध्यान रखना है। देखो भाई कई बार क्या होता है, कई बार हमें ये, कई बार सिंपल मान के चल, कई बार सिंपल मान के चल पेपर में सवाल दिया किसकी रिड्यूसिंग POWER ज्यादा है, और अगर तुझे गलती से ध्यान है कि रिड्यूसिंग POWER का मतलब क्या था, रिड्यूसिंग POWER का मतलब था मोर ऑक्सीडाइज या सेल्फ ऑक्सीडाइज स्पीसीज, और उसके केस में ई नॉट ओपी मोर होता है, इतना भी याद नहीं है, लेकिन तुझे इतना याद था कि एनोड पे रिएक्शन चलनी चाहिए, और अगर एनोड पे रिएक्शन चलेगी तो वो इलेक्ट्रोड टू इलेक्ट्रोलाइट चलती है, इलेक्ट्रोड टू इलेक्ट्रोलाइट चलती है, ठीक है ना। तो इसका मतलब अगर इलेक्ट्रोड होगा तो वो बेटर रिड्यूसिंग एजेंट होगा। बात समझ में आई ना, ठीक है ना, बेटर, क्योंकि एनोड पर रिएक्शन चल रही है। सेम कहानी उल्टी यहां पे हो जाएगी, इलेक्ट्रोलाइट होगा तो बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट।